नहीं मिल पाता है यूट्यूब लाइव लेने का, तो आज मैंने सोचा कि क्यों ना शाम को आठ बजे लाइव सेशन लिया जाए, ठीक है, और वो भी आप सबके फेवरेट टॉपिक simplification का। फेवरेट इसीलिए क्योंकि उसके देखो दो रीज़न है। एक तो थोड़ा सा इंटरेस्टिंग होता है, मज़ा आता है, मतलब मैं जो क्वेश्चंस लेकर आपके लिए आता हूँ वो यूजुअली ऐसे लाता हूँ कि मतलब हर एक में कोई ना कोई नई टेक्निक होती है, ठीक है, तो obviously you enjoy that session. दूसरी बात कि इसका जो वेटेज है, चाहे हम क्लर्क की बात करें चाहे पीओ एग्जाम की बात करें, मतलब मिनिमम पाँच नंबर तो पक्के हैं, ठीक है। आज से एक दो साल पहले पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन क्लर्क में simplification के पूछे जाते थे, ठीक है। अभी थोड़ा सा कम हो गए हैं, लेकिन मे बी एग्जामिनर के जो एग्जाम जो पेपर सेटर है उसके मूड के ऊपर है कि मे बी कि आपको दस क्वेश्चन पंद्रह क्वेश्चन दे दे, ठीक है। मिनिमम पाँच नंबर क्वेश्चन तो आने नहीं आने हैं, ये तो पक्का है, ठीक है। तो इस पर हमारी कमांड होनी चाहिए। और प्लस यही नहीं कि केवल ये पाँच पाँच नंबर की फाइट है, यहाँ पर जब आप कैलकुलेशन की टेक्निक सीखते हो ना तो वो टेक्निक आपकी हर जगह काम आती हैं। डीआई में भी काम आती हैं, एरिथमेटिक में भी काम आती हैं, ऑप्शन एलिमिनेशन में भी काम आती हैं। तो बहुत सारी टेक्निक्स हैं जो मतलब अदर टॉपिक्स में भी काम आती हैं, ठीक है। तो केवल ऐसा नहीं कि केवल पाँच नंबर की फाइट है। तो अगर आपने इन टॉपिक्स पर, अगर इस इन टेक्निक्स पर कमांड बना ली तो मिनिमम आपको एग्जाम में दस से पंद्रह मार्क्स का फ़ायदा होने वाला है, इस बात की गारंटी है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करें आज का सेशन, ठीक है। पाँच सौ लोग हमसे जुड़ चुके हैं, तो मैं आपसे चाहूँगा कि बेहतरीन सेशन बनाते हैं आज का, ठीक है। ये सेशन ट्रेंडिंग में जाना चाहिए और शेयर कर दो जितने ज़्यादा लोगों से, मज़ा आना चाहिए, फिर फुल कंपटीशन होना चाहिए यहाँ पर, फुल फाइट होनी चाहिए, ठीक है। और गारंटी इस बात की देता हूँ कि सेशन में करीब दस से बारह क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे और हर क्वेश्चन में अलग टेक्निक देखने को मिलेगी, नई टेक्निक कम से कम दस से बारह टेक्निक आप सीख कर जाओगे आज के सेशन में, ठीक है। चलिए, कोई भी लो लेवल का क्वेश्चन नहीं, सारे अच्छे लेवल के क्वेश्चन हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिल्कुल रॉकेट की स्पीड से सेशन। आज का पहला सवाल, फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने लिखा जाता है यहाँ पर टू फोर सिक्स टू, ठीक है, two five six two, two five six two, two five six two divided by three four one six into hundred, three four one six into hundred percent of four zero one six, ठीक है। पहला सवाल है, बहुत मज़ेदार सवाल है, देखते हैं कितने लोग इसको विद इन ट्वेंटी सेकेंड सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। चलिए, three zero one five A is three zero one five, B is, B is three zero one two. जब तक मैं क्वेश्चन लिखूँ ना तब तक तो आंसर आ जाने चाहिए। Four zero zero four, one zero zero four and none of these, these are the options, ठीक है। चलिए बताएंगे जल्दी से क्या आंसर होगा इसका।
संदीप भाई साहब, संदीप व्यास जी, कृपया करके यार नेगेटिविटी मत फैलाओ, पॉजिटिविटी का माहौल है, स्टूडेंट्स को मोटिवेट करो, ठीक है, आपस में एक दूसरे को सपोर्ट करो, ठीक है, इससे अच्छा बात क्या होगी। मतलब आप नेगेटिविटी फैलाते हो कि ये वो, उसको छोड़ो यार। कोई आदमी जैसे कि मैं हूँ, अपने मतलब घर परिवार बीवी बच्चों को छोड़कर यहाँ पर आठ बजे, ठीक है, आपके लिए लाइव लेने आया है, तो ठीक है, तो कम से कम उसकी रिस्पेक्ट कर लो। चलिए ऑप्शन बी यहाँ पर लोगों का आंसर आ रहा है, ऑप्शन बी। करना कैसे, टेक्निक क्या है क्वेश्चन करने की, जरा वो देखेंगे। देखो नीचे है थ्री फोर वन सिक्स, ऊपर है टू फाइव सिक्स टू, ठीक है। आइडियल वे मतलब एक नॉर्मल वे जो 99.99% लोग इसको किस तरीके से करेंगे कि भाई इसको कैंसिलेशन से करेंगे, चार से काटेंगे, आठ से काटेंगे, काटते जाएंगे इस तरीके से, ठीक है, ओके। लेकिन आपकी टेक्निक क्या होनी चाहिए कि मतलब if you want to solve this question within five to ten second, तो कैसे करना सक-, कैसे कर सकते हैं। मैंने ये देखा, नोटिस किया कि भाई ये जो थर्टी फोर हंड्रेड है इसका आधा होता है सेवनटीन हंड्रेड। एक बार देखते हैं ना, थ्री फोर वन सिक्स मतलब थर्टी फोर का आधा सेवनटीन है, सिक्सटीन का आधा जीरो एट, तो I can say कि इसका आधा हो गया सेवनटीन जीरो एट प्लस क्या, प्लस क्या, तो प्लस क्या आएगा, इन दोनों का डिफरेंस है ना, सॉरी इन दोनों का डिफरेंस, इन दोनों का डिफरेंस कितना है, सिक्सटी टू में से एट गया कितना बचा फिफ्टी फोर, एंड ट्वेंटी फाइव में से सेवनटीन गया कितना बचा एट। अच्छा मेरे को एक बात बताओ, क्या आपको दिखता है कि सोलह सौ का आधा आठ सौ होता है और एक सौ आठ का आधा चौवन होता है, मतलब ये वाली वैल्यू इसकी आधी है, मतलब कहना इससे कि ये वैल्यू इसकी आधी और ये वैल्यू इसकी भी आधी, मतलब ये पचास परसेंट तो ये कितना पच्चीस परसेंट, तो होकर मिलकर कितना बन गया पचहत्तर परसेंट बन गया कि नहीं, पचहत्तर परसेंट दिखाई दिया आपको। अगर पचहत्तर परसेंट दिखाई दिया तो सीधे सीधे क्या करेंगे, थ्री फोर्थ, पचहत्तर परसेंट का मतलब मेरी डिक्शनरी में होता है थ्री फोर्थ, मैं पचहत्तर बाई हंड्रेड नहीं करता, सीधे थ्री फोर्थ निकाल लेता हूँ, सिंपल थ्री फोर्थ, ठीक है। थ्री फोर्थ मतलब अब आप एक बात देखो कि परसेंटेज से हंड्रेड तो कट ही जाएगा ना, इसका तो कोई मीनिंग ही नहीं है। ये परसेंटेज से हंड्रेड, परसेंटेज क्या होता है वन बाई हंड्रेड, और ये हंड्रेड हंड्रेड कट जाएगा, तो क्या बचेगा, केवल थ्री फोर्थ बचेगा कि नहीं, थ्री फोर्थ बचेगा ऑफ फोर जीरो वन सिक्स। तो मतलब क्या हुआ, ये one zero zero four into three मतलब तीन हज़ार बारह, ये मेरा आंसर हो गया ऑप्शन बी। यस, मतलब कई बार जो डिवीजन थोड़ा कैंसिलेशन में लोगों को दिक्कत आती है कि सर किससे कैंसिल करें, इससे करें, उससे करें, अगर आपका परसेंटेज थोड़ा फास्ट है, मेंटल कैलकुलेशन आप कर सकते हो, तो आपके लिए टेक्निक कितनी बेहतरीन है, ठीक है। बहुत सारी कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन और अप्रोक्सीमेशन में ये टेक्निक आपके काम आ सकती है, ठीक है। चलिए पहली टेक्निक सीखी, पहला क्वेश्चन, अब दूसरे क्वेश्चन में दूसरी नई टेक्निक सीखेंगे। चलिए सेकंड क्वेश्चन आने वाला है आपके सामने, तो बताओ सेकंड क्वेश्चन ये है, देखो।
सेकंड क्वेश्चन है, देखो 68% परसेंट ऑफ 720, 68% ऑफ 720। देखो मैं इधर उधर की बातों को करता नहीं हूँ बीच बीच में, सेशन में मैं चाहता हूँ कि एक ही घंटे में इतना कुछ पढ़ा दूँ कि मतलब फिर कुछ बचा ही ना। हालाँकि ये कोशिश कामयाब नहीं होती हर बार, लेकिन कोशिश मेरी रहती है कि एक घंटे के सेशन को फुल यूटिलाइज किया जाए, ठीक है। तो केवल पढ़ेंगे और बात ज़्यादा नहीं करेंगे। 68% ऑफ 720 प्लस 41% ऑफ 390, 41% ऑफ 390 is equal to what, ठीक है। तो ऑप्शन है मेरे पास, जल्दी से जब तक मैं ऑप्शन लिखूंगा आपके आंसर आ जाने चाहिए, मतलब विदाउट ऑप्शन भी क्वेश्चन हो सकता है आराम से। 549.5, 550.5, option C 649.5, option D is 848.5 and then none of these, ठीक है, B C D and E. चलिए बताइए, देखो बारह बारह सौ प्लस तेरह सौ लोग हमसे जुड़ चुके हैं, ठीक है। ये नंबर आपको 2000 प्लस पहुंचाना है, ठीक है। रेगुलर क्लास चाहते हो कि 8 बजे ये टाइम परफेक्ट टाइम है, इस समय आपको रेगुलर नई नई टेक्निक सीखने को मिले, तो सेशन को शेयर करो, मज़ा आना चाहिए, ठीक है। मज़ा तभी आता है, देखो आपको तो मज़ा आ ही रहा है, आपके लिए तो मैंने मेहनत की है, लेकिन हमको एंजॉय कब होगा, जब हमें लगेगा कि हाँ ज़्यादा ज़्यादा लोग जुड़ रहे हैं, मज़ा आएगा उस समय, एक्साइटमेंट होता है। हालांकि उससे कोई हमें फ़ायदा नहीं है कि मतलब पैसा नहीं मिल रहा, ठीक है, लेकिन एक एंजॉय मिलता है, सेटिस्फेक्शन। 68% ऑफ 720 प्लस 41% ऑफ 390 is equal to what. चलिए चलिए तो जल्दी से इस तरीके से हमारे साथ 1400 लोग हो चुके हैं अभी, इंतजार है 2000 लोग कब आएंगे। चलिए बताइए, इस क्वेश्चन का आंसर सी ऑप्शन बहुत सारे लोगों ने टाइप कर दिया है, बहुत सारे लोगों ने सी ऑप्शन टाइप कर दिया है। चलिए देखो जरा क्या करेंगे, क्या करेंगे, क्या करेंगे। बहुत बढ़िया, मतलब बहुत मज़ेदार सवाल है। मतलब अगर आप नोटिस कर पाए ना तो एग्जाम में कॉन्फिडेंस इतना ऊपर पहुंच जाएगा आपका, इतने अच्छे लेवल पे पहुंच जाएगा कि वाह मज़ा आ जाएगा। लेकिन वैसे नॉर्मली तो आप कर ही सकते हो भाई, 68 इंटू सेवेंटी टू करोगे, 41 39 करोगे, वो तरीका नहीं। करना क्या है, देखो 68 इंटू सेवन ट्वेंटी बाई हंड्रेड, ये चीज़ मुझे नोटिस होनी चाहिए, इन डिवाइड बाई हंड्रेड ऐसे लिखूंगा, और इसको क्या करूंगा 41 into three ninety by hundred, और ये बहुत आसानी से नोटिस हो सकती है, वो बहुत बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है, जीरो से जीरो कट जाएगा, जीरो से जीरो। अच्छा ये बताओ ये सेवेंटी माइनस टू है कि नहीं, और ये सेवेंटी प्लस टू है कि नहीं, ये बताओ। फोर्टी प्लस ये क्या है भाई, फोर्टी प्लस वन, और ये क्या है फोर्टी माइनस वन। अच्छा दिखाई दिया A minus B A plus B, कुछ याद आया? A square minus B square याद आ रहा है कि नहीं बोलो? A square minus B square मतलब सत्तर स्क्वायर माइनस दो का स्क्वायर। सत्तर का स्क्वायर कितना होता है, दिमाग में करो ना, सत्तर का स्क्वायर, ये वन बाई टेन तो बाहर ले लेते हैं पहले। अच्छा सत्तर का स्क्वायर कितना होता है, four forty nine hundred, forty nine hundred.
माइनस कितना फोर। अच्छा फोर्टी का स्क्वायर कितना होता है? सोलह सौ, और ये माइनस कितना? वन का स्क्वायर वन। अच्छा माइनस वाले पार्ट्स को अलग देखेंगे, पहले इनको देख लेते हैं। इसमें से सौ इसको दिया तो पाँच हज़ार, पाँच हज़ार प्लस पंद्रह सौ, पैंसठ सौ, पैंसठ सौ में से कितना गया? पाँच गया, पैंसठ सौ में से पाँच गया तो कितना? चौंसठ सौ पचानवे। डिवाइड बाई टेन है तो पॉइंट यहाँ आ गया six forty nine point five, option C is the right answer. जल्दी से बता दो, मतलब टाइप करके कमेंट बॉक्स में कितने लोगों ने एग्जैक्टली यही किया था, कितने लोगों ने एग्जैक्टली इसी तरीके से इस सवाल को किया था, ये कमेंट बॉक्स में बताओ, ठीक है। किया सबने होगा, बहुत सारे लोग तो कैलकुलेटर लेकर भी बैठे होंगे कि सबसे पहले मैं आंसर देता हूँ कैलकुलेटर से, ठीक है। आपको नहीं पता लेकिन बैठते हैं लोग ऐसे, लेकिन कितने लोगों ने ऐसे किया, this is the ideal approach to solve this question, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन सेकंड टेक्निक हमने देखी, सेकंड क्वेश्चन में सेकंड टेक्निक देखी। अच्छा थर्ड क्वेश्चन में थर्ड टेक्निक देखें तो अब मजा और आएगा, धीरे धीरे सेशन जैसे आगे बढ़ेगा सवालों का लेवल बेहतरीन होता जाएगा। चलो थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन है इस तरीके से, तो बताओ देखो इस क्वेश्चन को कितने लोग कर पाएंगे, देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन आज का, thirty point six percent of two nine four zero, two nine four zero, this is equal to what, बताओ। ऑप्शन नहीं दे रहा हूँ, ऑप्शन की इसमें जरूरत ही नहीं है बिकॉज ऑप्शन वाला क्वेश्चन है ही नहीं, मतलब आप ऐसे ही कर सकते हो। बताओ जल्दी से, thirty point six percent of two nine four zero क्या आंसर होगा? बहुत सारे लोग कह रहे हैं सर ऐसे ही किया, लेकिन ज़्यादातर लोग कह रहे हैं कि बेसिक से किया। चलो बताओ इस सवाल का आंसर बताओ जल्दी से। सेशन को जितने टेलीग्राम ग्रुप्स वगैरह में आप हो, सोशली एक्टिव रहते हो, तो सेशन को शेयर करो, 2000 प्लस पहुंचाना आपकी जिम्मेदारी है, ठीक है। ये आपका टास्क है, मेरा टास्क है आपको बेहतरीन तरीके से पढ़ाना। चलो बताओ। Okay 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 okay, eight ninety nine point six four कुछ लोगों का आंसर है, कुछ लोग एट एटी टू करें, पर ऑप्शन के बिना बड़ी दिक्कत आ जाती है लोगों को, ठीक है, ऑप्शन के बिना बहुत सारे लोगों को दिक्कत आ जाती है। चलो देखते हैं करेंगे कैसे। अभी टेक्निक सीखी है ना, उसी का यूज करो। एक जीरो अगर इसमें से मैंने इसको दे दिया तो 306 हो गया, ये डिवाइड बाई 100 हो गया, इंटू क्या हो गया 294 हो गया। अभी बोलो कितना होगा, ये 300 माइनस छः हुआ, ये कितना हुआ 300 प्लस छः हुआ, ओके यस और नो। बोलो क्या है, 300 का स्क्वायर माइनस छः का स्क्वायर, 300 स्क्वायर माइनस छः स्क्वायर अपॉन सौ। दिमाग में किया जा सकता है। ये कितना होगा, नब्बे हज़ार, नब्बे हज़ार माइनस छत्तीस। अच्छा नब्बे हज़ार माइनस छत्तीस भी बहुत बड़ा टास्क है बहुत सारे लोगों के लिए, वो लिख कर ही करेंगे, मतलब ऐसे करेंगे नब्बे हज़ार माइनस छत्तीस, अच्छा दस में से छः गया चार, नौ में से छः गया तीन, नौ नौ आठ। भाई इतना तो दिमाग में कर लिया करो, नब्बे हज़ार में से छत्तीस घटाना है तो हज़ार में से छत्तीस घटा दो, कितना बचेगा नाइन सिक्सटी फोर। तो क्या होगा eighty nine thousand nine sixty four divide by hundred है, eighty nine thousand nine sixty four divide by hundred, point यहाँ पर आ गया eight ninety nine point six four is the answer. Clear, मतलब ये टेक्निक सबको क्लियर हो गई बिल्कुल परफेक्ट। ओके चलिए आगे बढ़ते हैं, फोर्थ क्वेश्चन।
फोर्थ क्वेश्चन, अब मजा आएगा फोर्थ क्वेश्चन में। चलो देखते हैं क्या है। बहुत बढ़िया सवाल, मजेदार सवाल है, मतलब आँखें खुल जाएँगी आपकी इस क्वेश्चन को करने के बाद कि ऐसे भी सवाल हो सकता है। Fifty seven one by seven percent of कितना, 424। यार देखो टाइप नहीं करा पाया क्वेश्चन, टाइपराइटर हमारे आज एबसेंट थे, कोई बात नहीं, संसाधनों के अभाव में पढ़ाई और ज़्यादा अच्छी होती है। Four twenty four, forty two six by seven percent, forty two six by seven percent of four one seven. इसको बताओ कैसे करें, बहुत डिफिकल्ट सा सवाल लग रहा है ना देखने में, है ना। अच्छा चलो देखो, ऑप्शन ए ऑप्शन भी देता हूँ, चलो बहुत सारे लोग ऑप्शन के इंतजार में रहते हैं, ऑप्शन भी देते हैं इसमें four twenty, four thirty one, four twenty one, four twenty one, next four forty six. बोलो अगला answer option is none of these, बताओ क्या आंसर होगा जल्दी से, फास्ट। अठारह सौ चौवन लोग बोलते हैं, सौ डेढ़ सौ लोगों की कमी है, दो हज़ार हो जाएगा, मजा आ जाएगा, जल्दी से बताओ। चलो ये टफ हो गया है ना, ये टफ हो गया, क्योंकि आंसर देखो आप, आंसर्स आने की जो स्पीड है वो काफ़ी स्लो हो गई। जैसे ही एक टफ क्वेश्चन आता है आंसर आने स्लो हो जाते हैं और धीरे धीरे क्वेश्चन थोड़े का थोड़ा लेवल थोड़ा बढ़ता जाएगा, ठीक है। चौथा सवाल है केवल आज का, ये नहीं बन पा रहा है। कुछ लोग कह रहे हैं डी ऑप्शन 421, चलो बहुत अच्छी बात है यार, मतलब इसको तो कैलकुलेटर में फीड करना ही बड़ा मुश्किल है, मतलब कैलकुलेटर जो लेकर बैठे होंगे ना वो तो इस उनके लिए भी ये टफ हो जाएगा, क्योंकि one by seven, six by seven कहाँ तक करते रहेंगे, इतनी देर में तो आप मेंटली इस क्वेश्चन को कर सकते हो। मैं बोलता हूँ कि इस क्वेश्चन के लिए पेन पिक करने की जरूरत ही नहीं है, मैं विदाउट पेन, मतलब विदाउट पिकिंग पेन इसको करूँ, विदाउट पिकिंग। अच्छा सबसे पहले एक बात बताओ कि fifty seven one by seven percent क्या है, ये बड़ा डिफिकल्ट है। Forty two six by seven तो दुनिया को पता होता है कि भाई ये जो है, चलो इनके बारे में बात कर ली जाए, this is three times fourteen one by fourteen two by seven percent, fourteen two by seven percent का थ्री टाइम्स है ना, मतलब ये क्या है, ये क्या होता है fourteen point two eight percent one by seven, तो three into one by seven ये क्या होता है थ्री बाई सेवन, मतलब ये जो नंबर है ना, ये जो नंबर परसेंटेज के साथ कितना है थ्री बाई सेवन, ठीक है। अच्छा ये नंबर क्या है, ये नंबर क्या है fifty seven one by seven, ये नहीं सुना होगा आपने। तो ये देखो fifty seven one by seven percent है ना, ये क्या है पचास percent plus seven one by seven percent, ठीक है। पचास परसेंट कितना one by two, seven one by seven percent कितना one by fourteen, fourteen two by seven का आधा है ना, फोर्टीन टू बाई सेवन का आधा सेवन वन बाई सेवन, तो वन बाई सेवन का आधा कितना हुआ वन बाई फोर्टीन हुआ। अगर मैं इसको लिखूं ऊपर नीचे सेवन से मल्टीप्लाई कर दूं तो seven by fourteen, seven plus one eight by fourteen, can I say it is two four times two seven times, so it is four by seven. ये नंबर क्या होता है फोर बाई सेवन। आज के बाद कसम खा लो कि ये नंबर जब भी दिखेगा इसको फोर बाई सेवन से रिप्लेस करना है, याद होना चाहिए, दिमाग में रट जाना चाहिए, ठीक है, मेहनत तभी सफल हो पाएगी, ठीक है। ये आपको याद होना चाहिए, forty two six by seven percent भी याद होना चाहिए, ठीक है। तो ये क्या है फोर बाई सेवन है, इसको हटा देते हैं अभी, इनकी जरूरत नहीं है, हालाँकि हमको एक की जरूरत है। अब बताओ एक की जरूरत कैसे है, अगर इन दोनों का सम देखूँ ना तो 57 प्लस 42 का सम कितना है? 99 and 1 by seven six by seven का सम कितना है? 1 प्लस सिक्स बाई सेवन यानी सेवन बाई सेवन यानी कि 1 99 प्लस वन हंड्रेड मतलब कहना इससे कि इन दोनों परसेंटेज वैल्यूज का सम 100 है। और अगर आप मेरे सेशंस को रेगुलरली फॉलो करते हो, देखो 2000 से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं, congratulation to all of you, आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद जिन भी लोगों ने शेयर किया हो, ठीक है। तो 57 वन बाई सेवन परसेंट अगर है और 42 सिक्स बाई सेवन परसेंट है, मतलब दोनों का सम कितना है? 100%। तो ऐसे केस में हमें क्या करना चाहिए, ध्यान से कान खोलकर बातों को सुनना कि जब दोनों नंबर्स का सम 100 बन रहा हो तो बड़े वाले नंबर को छोटे वाले नंबर के टर्म्स में ब्रेक कर लो, काम खत्म हो जाएगा वहीं। 417, और इसको अगर मैं 417 के टर्म्स में ब्रेक करूँ तो 417 प्लस 7 लिख सकता हूँ कि नहीं? बोलो, 417 प्लस 7 लिख सकता हूँ कि नहीं? लिख सकता हूँ। अच्छा, ये कितना होता है बोलो? ये होता है फोर बाई सेवन, ठीक है। अच्छा, अगर मैं केवल इमेजिन करूँ कि इतना परसेंट ऑफ 417 प्लस इतना परसेंट ऑफ 417, मतलब टोटल 100% ऑफ 417। यस, आपके दिमाग में क्या आएगा? इन दोनों का सम 100% ऑफ 417। अभी ये बचा, ये 7 वाला पार्ट बचा, तो 7 वाला पार्ट में क्या आएगा? इतना परसेंट, 57 one by seven percent of seven, यानी कि फोर बाई सेवन ऑफ सेवन, तो क्या बचेगा? Four by seven of seven, और क्वेश्चन यहीं पर आकर हो जाता है खत्म। 417 प्लस 4 आंसर 421 है, खत्म। अभी इमेजिन कर लो कि क्या किया है। ये चीज़ दिमाग में हो सकती थी, इतना सब कुछ टाइम इसलिए लगा क्योंकि मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ एक एक चीज़ डिटेल में। मैंने इन परसेंटेज को फ्रैक्शन में भी कन्वर्ट करके दिखाया है, ठीक है, सारी चीज़ें आपको बताई हैं इन डेप्थ, तो इसीलिए, इसीलिए आपको इस क्वेश्चन में जो इस क्वेश्चन को समझने में टाइम लग गया, अदरवाइज ये टाइम कंज्यूमिंग क्वेश्चन बिल्कुल भी नहीं है। दिमाग में मैं कर सकता था, मैं चाहता तो आंसर आपको डायरेक्ट बता देता 421। क्लियर है कि नहीं बोलो? समझ आया? मजा आ गया हो तो सेशन को लाइक भी करते चलें साथ के साथ, ठीक है, लगे कि हाँ भाई चलो, तो 421 इज द आंसर, ठीक है। अभी जिनको एक बार में क्लियर नहीं हुआ कोई दिक्कत नहीं है, यूट्यूब पर वीडियो रहेगा, आप 2-3 बार में समझोगे तो समझ में अपने आप आ जाएगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है, कोई भी डिमोरलाइज होने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, ठीक है। अगर एक बार में नहीं समझ में आता तो मुझे 2 बार समझ आता है, कोई दिक्कत नहीं है, समझ तो आता है ना। और जितनी मेहनत करके कोई कॉन्सेप्ट समझ में आता है ना, उतना ही दिन तक, उतने ही सालों तक आपके दिमाग में वो स्टोर रहता है हमेशा, ध्यान रखना। स्ट्रगल से जो चीज़ मिलती है वो हमेशा लॉन्ग लास्टिंग होती है। चलो देखते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन, पांचवा सवाल आज का। अरे वाह, मज़ा आ जाएगा इस क्वेश्चन में तो, <laughs> बहुत मज़ेदार सवाल है, मतलब अभी तक का सबसे बेहतरीन सवाल। देखो जरा, क्वेश्चन है ये 343 इंटू 344 का स्क्वायर प्लस 345 प्लस 1, इस पूरे की पावर है वन बाई थ्री। बोलो कितना आंसर है? ऑप्शन दूं क्या? मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई ऑप्शन की ज़रूरत है, बट फिर भी दे देते हैं। चलो, बहुत से लोग ट्राई करते हैं ऑप्शन से ही। 343, 344, 244, 27 एंड नन ऑफ दिस। बताओ क्या आंसर होगा इसका? ठीक, जल्दी से बताएँ।
जल्दी से बताओ। अब इसका आंसर आना था तीस सेकंड वाला, मतलब तीस सेकंड वाले जो लोग बोल रहे हैं तीस सेकंड में बड़ा मुश्किल है भाई, मतलब तीस सेकंड में इतना आसान नहीं है सवाल, क्योंकि तीस सेकंड तो क्वेश्चन सोचने में ही लग जाएँगे, करें क्या भाई, लोग तो मतलब एक मिनट तक तो इसको देखते रहेंगे, ठीक है, मतलब ऐसे देखते रहेंगे, मतलब जैसे अब क्या ही बताऊं, छोड़ो, मतलब देखते ही रहेंगे करें क्या इसमें, लेकिन देखने से आंसर नहीं आएगा, देखने के साथ सोचना भी होता है। अगर इसको सोचोगे तो सबसे पहला थिंक, सबसे पहला थॉट मेरे दिमाग में क्या आएगा मालूम है इस क्वेश्चन में, कि नॉर्मल तरीके से इसको करना पॉसिबल नहीं है। वाई? बिकॉज 344 का स्क्वायर कौन निकालेगा, अगर निकाल भी लिया तो ऐड करके इसमें 343 का मल्टीप्लाई कौन करेगा, इतना समय नहीं है एग्जाम में। तो ऑब्वियसली मतलब ये इंश्योर करता है कि यहाँ पर कोई ना कोई, कोई ना कोई पैटर्न छिपा हुआ है इस क्वेश्चन में, इस बात की गारंटी है। तो पैटर्न क्या है जरा मुझे ये आइडेंटिफाई करना है। तो देखो यहाँ क्यूब है ना, वन बाई थ्री पावर, तो कहीं ना कहीं क्यूब वाला फॉर्मेट बनेगा, कहीं ना कहीं क्यूब वाला फॉर्मेट बनेगा। अगर मैं उसको बनाने की कोशिश करूं तो can I से, can I write this number as three forty four minus one, ऐसे लिख सकता हूँ थ्री फोर्टी थ्री को। इसको क्या लिख सकता हूँ, थ्री फोर्टी फोर का स्क्वायर, ठीक है, प्लस इसको क्या लिख सकते हैं हम, इसको लिख सकते हैं ना थ्री फोर्टी फोर प्लस वन, ऐसे लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। थ्री फोर्टी फाइव को थ्री फोर्टी फोर प्लस वन लिख सकते हैं, तो this is this one square लिख दें। अभी तो आपको समझ में आ गया होगा, इतना लिखने के बाद पिक्चर क्लियर हो गई होगी कि क्या है ये। ये बोलो a minus b into a square plus a b plus b square, ये one into three forty four है ना, लिख सकते हैं वन इंटू थ्री फोर्टी फोर। तो a minus b, a square plus a b plus b square किसका फॉर्मूला होता है, a cube minus b cube का। किसका फॉर्मूला होता है, a cube minus b cube का, मतलब थ्री फोर्टी फोर का क्यूब माइनस वन का क्यूब, और ये प्लस वन यहाँ पर खत्म काम, power one by three, minus one से प्लस वन कट गया, मतलब थ्री फोर्टी फोर का cube power one by three, answer is three forty four, ठीक, आंसर ऑप्शन बी। समझ आया कि नहीं बोलो, क्लियर है कि नहीं, यस और नो, क्लियर है? चलो देखो सेशन अभी आपने देखा होगा ग्यारह बारह डिसलाइक थे, लेकिन जैसे जैसे हम क्वेश्चन अच्छे अच्छे कराते जा रहे हैं डिसलाइक भी कम हो गए, लोगों ने सोचा कि मतलब लोगों की नफरत भी कम हो गई। ये सोचो, ये कमाल है कंटेंट का, अगर आप कंटेंट अच्छा देते हो तो लोग आपसे नफरत नहीं करते फिर, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। मज़ा तब आता है जब स्टूडेंट सेलेक्ट हो जाता है, उसका मेल मेरे पास आता है कि सर आपकी पढ़ाई हुई चीज़ों से मेरा सिलेक्शन हो गया, थैंक यू सो मच। उस समय जो सेटिस्फेक्शन मिलता है ना, उसका तो मतलब कोई जवाब ही नहीं है। चलिए आगे देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आने वाला बहुत मज़ेदार। इस पैटर्न पर बेस्ड हम दो क्वेश्चन करेंगे। सबसे पहले देखो ऐसे 32% परसेंट ऑफ 4775, ऐसा एक क्वेश्चन आ भी चुका है पहले क्लर्क एग्जाम में, and that is equal to question mark divided by eight. अगर आपको ये पूछा गया तो इसका आंसर किस तरीके से निकालोगे? अभी देखो ऑप्शन लिखने में मैं टाइम नहीं वेस्ट कर रहा हूँ, आप ऐसे ही बता दो इसका आंसर क्या है। चलो ऑप्शन लिख ही देते हैं, आपके लिए आंसर टाइप करना आसान हो जाता है ना फिर ऑप्शन के थ्रू। तो option A is one zero two two four, option B is one zero three two four, option C is one zero two five six, option D is one zero zero three two and option E is none of this. बताओ जल्दी क्या आंसर होगा। ठीक है, अगर आपको पूरी प्रिपरेशन करनी है तो आप लक्ष्य बैच में ज्वाइन कर सकते हो। ठीक है, आपको पता होना चाहिए कि लक्ष्य बैच आज से शुरू हो चुका है। ठीक है, अगर आप कल परसों में भी ज्वाइन करते हो, मन बना लो अपना जो भी है, तो आपको रिकॉर्डेड वीडियो दो एक दो क्लास मिस हो गई तो रिकॉर्डेड वीडियो तो हर क्लास के मिलते ही मिलते हैं। ठीक है, तो उसकी कोई टेंशन नहीं है। चलिए बताओ जल्दी से। अच्छा, जब मैंने कहा ना डिसलाइक कम हो गए तो और डिसलाइक आ गए, पाँच छः डिसलाइक आ गए, कुछ लोग इसी इंतजार में बैठे थे। चलो कोई बात नहीं है, कोई फर्क नहीं पड़ता। ऑप्शन नन ऑफ दीज कह रहे हैं कुछ लोग, डी कह रहे हैं। सर थोड़ा स्लो बताइए, कोई बात ठीक है नित्या स्लो बताते हैं थोड़ा। मैं चाहता हूँ यार एक घंटे का समय मिला है, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कम करा लूँ आपको, तो वही मेरा बस मोटिव है, बाकी तो मैं स्लो भी समझा सकता हूँ। ठीक है, सिक्स क्वेश्चन नंबर सिक्स ही है देखो। अच्छा एक तरीका तो ये है ना कि मतलब तीस परसेंट इसका निकालेंगे, दो परसेंट निकालेंगे, ऐड करेंगे। भाई तीस परसेंट निकालने के लिए four seventy seven point five को तीन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, यह थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग है, फिर मज़ा नहीं आएगा। अच्छा दो परसेंट निकालेंगे तो forty seven point seven five into two करना पड़ेगा, बड़ा, बड़ा मतलब। लेकिन अगर आपने थोड़ा दिमाग लगाया तो आपको पता है कि भाई एट डिवाइड में है यहाँ पर, जब इधर लेके जाएंगे तो मल्टीप्लाई होगा कि नहीं होगा, जब इधर डिवीजन में है तो इधर जाकर मल्टीप्लिकेशन होगा, बात मानते हो कि नहीं? मल्टीप्लाई होगा तो मुझे पता है कि आठ इंटू पाँच चालीस मतलब जीरो में एंड होने वाला है, क्लियर है कि नहीं? अगर जीरो में एंड होने वाला है तो मैं सिंपल इसको क्या लिखूं, थर्टी टू परसेंट ऑफ, इसका आठ से मल्टीप्लाई करना कितना आसान है, बहुत आसान है। एट फाइव ज़ा फोर्टी, आठ का टेबल तो यार पढ़ते आ रहे हो, इतना तो आता ही होगा। फोर्टी एट सेवन ज़ा fifty six plus four sixty eight seven ज़ा fifty six plus six sixty two carry six eight four ज़ा thirty two plus six thirty eight, इतना आ गया। अभी बचा क्या, thirty two percent of three eight two zero zero, अब परसेंटेज से दो जीरो कट जाएंगी तो आंसर क्या आएगा, thirty two into three eighty two. ठीक है, एक तरीका तो यह है कि थर्टी टू का मल्टीपल होना चाहिए, यानी कि सोलह या चार का मल्टीपल होना चाहिए, तो चार के मल्टीपल तो सारे हैं प्लस नन ऑफ these भी है, तो वो मल्टीपल वाला तरीका मैं यहाँ पर अभी अवॉइड करूंगा। तो मैं क्या करूंगा, इसका मल्टीप्लाई कैसे करूं, मल्टीप्लाई भी स्मार्ट तरीके से कैसे किया जाता है। मुझे बत्तीस का स्क्वायर पता होता है, मुझे याद है कि भाई बत्तीस का स्क्वायर, और मुझे लगता है आप में से नाइन्टी परसेंट लोगों को याद भी होगा कि बत्तीस का स्क्वायर होता है भाई वन जीरो टू फोर। ठीक है, वन जीरो टू फोर, बत्तीस का स्क्वायर वन जीरो टू फोर होता है ना, तो मैं इसको ऐसे करता हूँ, three twenty plus thirty two plus three twenty plus thirty two कितना हुआ, three fifty two. Three fifty two में क्या जोड़ूंगा कितना आ जाए, थर्टी जोड़ूंगा, आ गया कि नहीं?
आ गया। अच्छा बत्तीस इंटू तीन सौ बीस यानी बत्तीस बत्तीस कितना हुआ? One zero two four zero. एक जीरो क्यों लगाई? क्योंकि यहाँ पर एक जीरो थी। बत्तीस इंटू बत्तीस कितना हुआ? वन जीरो टू फोर। और बत्तीस इंटू तीस कितना हुआ? थर्टी टू थ्री ज़ा नाइन्टी सिक्स, तो नाइन सिक्सटी। इनको ऐड कर दो, आंसर आपके सामने होगा छः और दो आठ और चार बारह, ग्यारह बारह दो एक दो, खत्म। One triple one zero one triple two four one two, ठीक है, सही है कि नहीं? Yes, one triple two four सही लिखा है ना मैंने, वन जीरो टू फोर। कोई गड़बड़ हो गई क्या? नन ऑफ दीज होगा ना, नन ऑफ दीज, सही है कि नहीं? मतलब कई बार अलग अलग आंसर देखकर मुझे भी ऐसा लगता है भाई मैंने गलत तो नहीं कर दिया कहीं, ठीक है। Option E none of these, ठीक है। बाकी आप देख लेना, मतलब कॉन्सेप्ट समझ में आ गया कि नहीं आ गया। I think answer is correct, one triple two four ही आएगा, ठीक है। चलिए बढ़े आगे, सातवां सवाल लिख देते हैं जल्दी से बोर्ड पर, ठीक है। नोट डाउन करते जाया करो सारे कॉन्सेप्ट्स को, तो चीज़ें याद रहती हैं, वरना आप फिर कहते हो सर एग्जाम में याद नहीं आता। सेवन्थ क्वेश्चन देखते हैं, चलो सेवन्थ क्वेश्चन हमारे सामने है ये। अच्छा, अगर इसी क्वेश्चन की जगह थर्टी टू परसेंट, मेरी अप्रोच देखो नंबर्स के साथ कैसे बदलती है, सारा गेम नंबर्स का है, ठीक है। अगर नंबर चेंज हो जाए तो अप्रोच भी चेंज हो जाएगी सेम पैटर्न के क्वेश्चन में। देखो कैसे, अगर थर्टी टू परसेंट ऑफ ऐसे है four nine seven five and this is equal to question mark divide by eight. अगर मैंने नंबर फोर सेवन टू फाइव, पहले क्या था four seven seven five, four seven seven five की जगह मैंने कर दिया फोर नाइन सेवन फाइव, तो अब मेरी अप्रोच क्या होगी बताओ? नंबर के साथ अप्रोच बदलती है, ये बात को आप मानना पड़ेगा आपको कि नंबर चेंज अप्रोच बदल गई, ठीक है। क्या करेंगे बोलो? अभी ये फोर नाइन सेवन फाइव ना पाँच हज़ार के बहुत नज़दीक है, ये बात मानोगे? तो क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ five thousand minus twenty five, सही है कि नहीं? आठ को बाद में देखेंगे। अच्छा, बत्तीस परसेंट ऑफ पाँच हज़ार कितना होता है? बत्तीस परसेंट ऑफ पाँच हज़ार, परसेंट से दो जीरो कटेंगी, मेरी बात से ध्यान से सुनो, लिख नहीं रहा हूं कोई भी चीज, परसेंट से दो जीरो कटेंगी, बचेगा क्या? फिफ्टी इंटू थर्टी टू, फिफ्टी मतलब hundred by two, thirty two hundred by two sixteen hundred, yes और नो? सिक्सटीन हंड्रेड आ गया दिमाग में। सॉल्व करने की जरूरत तो नहीं पड़ी, मतलब लिखकर ऐसे तो नहीं, मतलब बत्तीस परसेंट बत्तीस इंटू पचास, यहाँ पर बैठकर ऐसे रो रहे हैं, पाँच इंटू दो दस पंद्रह और एक सोलह, ऐसा तो नहीं करना पड़ा ना। ऐसा क्विक कैलकुलेशन होनी चाहिए, पचास से मल्टीप्लाई करना है सौ बटा दो, बत्तीस सौ बटा दो सोलह सौ, खत्म, ऐसे होनी चाहिए कैलकुलेशन। अब दूसरी बात आती है भाई बत्तीस परसेंट ऑफ पच्चीस निकालना है। अच्छा, thirty two percent of twenty five, that simply means twenty five percent of thirty two, A percent of B बराबर बी परसेंट ऑफ ए, कितनी बार बताया होगा, अनगिनत बार आपको बताया होगा, मतलब 32% ऑफ 25, मतलब 25% ऑफ 32, वन फोर्थ, इसका वन फोर्थ कितना होता है? 8, माइनस कितना हो गया? 8। अच्छा 8 से मल्टीप्लाई करना है इसमें, अब ये 8 इधर आके मल्टीप्लाई होगा ना, into hundred, this is answer. तो सोलह इंटू आठ एक सौ अट्ठाईस, जीरो जीरो, आठ इंटू आठ चौंसठ, आठ सौ में से चौंसठ कर रहे हैं तो सात सौ, सात सौ, सात सौ छत्तीस बचेगा, बारह, ठीक है, सात सौ छत्तीस बचेगा, बारह हज़ार सात सौ छत्तीस मेरा आंसर है। क्लियर है? बारह हज़ार सात सौ छत्तीस मेरा आंसर है। बोलो अप्रोच समझ में आई कि नहीं, कि ये नंबर बदला मेरी अप्रोच बदल गई, मैं एक ही अप्रोच से चिपक कर नहीं बैठ गया कि मतलब ऐसा क्वेश्चन आएगा तो यही करना है, नहीं, नंबर चेंज हो गया तो मेरा प्रेजेंस ऑफ माइंड कहता है कि मैं अप्रोच भी बदल दूँ। ठीक है, चलिए आगे बढ़े, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एट्थ क्वेश्चन, आठवां सवाल, और मजा आ जाएगा इस क्वेश्चन के बाद, बहुत ही बेहतरीन सवाल है। Twenty one into forty one into ninety seven plus four raise to the power one by four, बताओ आंसर क्या होगा, जल्दी से बताओ। Seventeen sixteen point five, seventeen sixteen point five, twenty seven eighteen, none of these, twenty seven eighteen and none of these, बताओ जल्दी से। Option A, B, C, D and E. आपके प्रीलिम एग्जाम से पहले प्रॉमिस करता हूँ कि एक बहुत लंबी क्लास जरूर लूँगा, रात में भले चार घंटे, पाँच घंटे, छः घंटे पढ़ना पड़े, लगातार क्लास चले, लेकिन प्रीलिम एग्जाम से पहले आपको प्रीलिम के लायक बना देना है, मतलब प्रीलिम एग्जाम क्रैक हो जाए, उसमें सारे टॉपिक कवर करने हैं, प्रीलिम का डीआई, प्रीलिम का simplification, number series, arithmetic prelim level के क्वेश्चंस, मतलब सारे। एग्जाम से पहले एक मैराथन क्लास जरूर होगी, एक हो दो हो, डिपेंडिंग ऑन द अवेलेबिलिटी, में जब भी अवेलेबल हूँ एग्जाम से पहले क्लास जरूर लूँगा। चलिए ऑप्शन, हाँ अरे भाई ये तो बड़ा टफ है कि मतलब इसका मल्टीप्लाई कौन करेगा, इससे बढ़िया छोड़ देते हैं इस क्वेश्चन को। चलो मल्टीप्लाई कर भी लिया तो पावर वन बाई फोर के लिए स्क्वायर रूट दो बार करना पड़ेगा, एक बार स्क्वायर रूट फिर जो आया उसका भी स्क्वायर रूट, इतना समय नहीं है एग्जाम में, छोड़ देते हैं इस क्वेश्चन को। लेकिन छोड़ने से पहले एक बार देख लेते हैं, इसमें तो कुछ नहीं कर सकते भाई, प्राइम नंबर है टूटेगा ही नहीं, इसमें भी कुछ नहीं कर सकते, प्राइम नंबर है टूटेगा नहीं, पर ये टूटेगा। तो इसको मैं क्या लिखूं, सेवन इंटू थ्री लिख सकता हूँ, ऐसे ही लिख सकता हूँ, और कोई रास्ता ही नहीं है। अच्छा तीन को अगर इसे दे दें और सेवन को ऐसे दे दें तो क्या बनेगा, सेवन इंटू फोर्टी वन, ऐसे लिख दूँ, seven into forty one plus seven into three into ninety seven, कोई दिक्कत तो नहीं है, रीअरेंज किया है टर्म्स को बस। और अब देखो पिक्चर कैसे बदल जाएगी। सेवन इंटू फोर्टी वन मतलब कितना, टू एट्टी सेवन, ये कितना, थ्री सेवन जा twenty one and twenty nine, two ninety one plus four, power one by four. अब तो पिक्चर क्लियर हो जाए बिल्कुल कि भाई ये क्या है 289 माइनस टू और ये क्या है 289 प्लस टू, यस और नो, मानते हो कि नहीं? 289 माइनस टू, 289 प्लस टू। अभी क्यूब वाला किया था, अब ये स्क्वायर वाला है। ये क्या है A square minus B square, मतलब 289 का स्क्वायर माइनस टू का स्क्वायर प्लस फोर एक अलग से, और पावर कितनी वन बाई फोर। इससे ये कटा, 289 के स्क्वायर को 17 के स्क्वायर का स्क्वायर मतलब 17 की पावर फोर और उसकी पावर वन बाई फोर, इससे कट गया मतलब 17, आंसर ऑप्शन ए खत्म। ऐसे करेंगे, मतलब क्वेश्चन छोड़ने से पहले एटलीस्ट उसको एक बार देख लो, ठीक है, एटलीस्ट एक बार देख लो, यस, ठीक है। जैसे मतलब व्हाट्सएप पर बार बार ओपन करके अपनी गर्लफ्रेंड की पिक देखते हो ना, मतलब बार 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 देखते हो एक ही फोटो को, ऐसे कम से कम क्वेश्चन को एक नज़र तो देख लो, मे बी कि आपको लॉजिक स्ट्राइक कर जाए। छोड़ने से पहले एक बार क्वेश्चन स्कैन कर लेना चाहिए। देखते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलो आज का नाइन्थ क्वेश्चन, अरे वाह, इसमें तो मतलब मज़ा ही आ जाएगा। देखते हैं कितने लोग, चैलेंज है आप लोगों के लिए, इसको कैसे करेंगे। 283 one by three percent of 96 plus 871 three by seven percent of 871 three by seven percent of 91। बताओ क्या आंसर होगा? Option A, option A is 1055, 1055, 1065, option C 965, 1165 and none of these. बताओ क्या आंसर होगा? यहाँ पर दीपक सिंह कह रहे हैं कि ये दूसरों की गर्लफ्रेंड की पिक देखते हैं, अपनी की नहीं देखते। ये तो मतलब तुम्हारी बहुत गलत बात है, मतलब इसकी सज़ा मतलब, मतलब तुम्हें लगता है कि कोई देख नहीं रहा है उस समय, लेकिन ऊपर वाला सब देख रहा है, सब हिसाब होगा आपका, टेंशन मत लो। Thank you so much Manoj. वाह भाई जॉन सीना, तुम फिर भी आ, फिर आ गए। चलो ऑप्शन बी लोग कह रहे हैं इसका आंसर ऑप्शन बी 1065। चलो देख लेते हैं, लेकिन बहुत कम आंसर आ रहे हैं, बहुत कम आंसर। क्यों? क्योंकि क्वेश्चन लग रहा है टफ, बहुत कम लोग इसका आंसर कर पा रहे हैं।
चलो ये बहुत अच्छी बात है कि इसको तो मैं कर सकता हूँ, क्योंकि 83 वन बाई थ्री परसेंट कहीं ना कहीं देखा है, तो मैं इसको ऐसे लिखूं 200 percent plus eighty three one by three percent ऐसे लिखूं। 83 वन बाई थ्री परसेंट क्या होता है? परसेंटेज टू फ्रैक्शन अगर आपने पढ़ा हो, जैसे कि लक्ष्य बैच के स्टूडेंट्स को मैंने आज ही पढ़ाया था, आज उनकी पहली क्लास थी, अगर वो लोग यहाँ मौजूद हैं तो उनको पता होगा कि 83 one by three percent five by six आज ही बताया कि कैसे आता है। अभी जिनको नहीं पता उनके लिए इतना समय अभी मेरे पास नहीं है कि मैं पूरा बताऊं, ठीक है, चलो फिर ही बता देता हूँ, या मेरा मन नहीं मानता बिना बताए। 83.33% लिख सकता हूँ इसको, that is 10 times 8.33% ऐसे लिख सकता हूँ। 8.33% होता है वन बाई ट्वेल्व, और ये 10 इंटू वन बाई ट्वेल्व कितना होगा, five by six. That's how it is five by six. ठीक है, जल्दी बता दिया मैंने। तो मतलब ये क्या है, फाइव बाई सिक्स है। ये क्या है, डबल है। ठीक है, ये डबल है मतलब इसका डबल, 96 का डबल कितना होता है, 192। और फाइव बाई सिक्स ये कितना, five by six, five by six of ninety six किया ना, छः से गया सोलह बार, सोलह इंटू पाँच कितना हुआ, अस्सी। यस अच्छा ये बड़ा चैलेंज है, मतलब ये तो कर लिया, यहाँ तक तो कर लिया, खुशी मिल गई कि चलो इतना कर लिया, लेकिन ये इसको क्या करें, इसको क्या करें भाई, ये तो टफ है वाकई में। लेकिन एक बात सोचें कि इसको कम से कम इतना तो करें, 800% plus seventy one three by seven percent. ठीक है, मुझे नहीं पता seventy one three by seven percent की वैल्यू क्या है, लेकिन अगर मैंने थ्री बाई सेवन को पॉइंट में कन्वर्ट किया तो मेरे पास क्या मिलेगा, देखो seventy one point seven four ज़ा ट्वेंटी एट बचेगा, टू सेवन टू ज़ा fourteen, seventy one point four two percent ये बचेगा। इसको देखकर कुछ नजर आ रहा है, कुछ मतलब कुछ कुछ मतलब भूली बिसरी यादें कुछ याद आ रही हैं। जैसे करण अर्जुन मूवी में वापस गांव पहुंचते हैं तो वो कहता है कि यहाँ पर एक चूड़ियों का बाजार हुआ करता था, यहाँ मैं पहले कभी आया हुआ हूँ। कुछ ऐसा ही मतलब याद, कुछ रिकॉल करने की कोशिश करो ऐसे ही। 7.14% याद आ रहा है, 7.14% कहीं सुना है? 7.14% क्या होता है, याद है कि नहीं? वन बाई फोर्टीन होता है कि नहीं? 7.14% वन बाई फोर्टीन होता है, तो ये उसका, ये उसका 10 गुना है कि नहीं? इसका मतलब इसमें 10 से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो this is 71.4% that is equal to ten by fourteen. आगे डिवाइड करोगे 7 से तो आगे और भी आएगा, ठीक है, इसमें और, और इसके आगे भी नंबर होते हैं, जब आप वन बाई फोर्टीन करते हो तो और भी आगे नंबर आएंगे, तो 2 ही आता है इसके आगे, ठीक है। तो टेन बाई फोर्टीन यानी कि कितना, फाइव बाई सेवन। कहना इससे कि इसकी जो वैल्यू है वो फाइव बाई सेवन है। किसका फाइव बाई सेवन? इसका नाइन्टी वन का। यस और नो? यानी कि तेरह, तेरह बार गया, तेरह इंटू पाँच कितना हो गया, पैंसठ हो गया। आठ सौ परसेंट तो आठ गुना है, आठ एक, आठ इंटू एक आठ, आठ इंटू नौ बहत्तर, सेवन ट्वेंटी एट। अभी ऐड करने का भी स्टाइल होना चाहिए, ऐसा नहीं कि इनको ऐड किया फिर इनको ऐड किया, नहीं। करना क्या है देखो, इसमें से आठ इसको दे दिया तो 200 बना, 200 और 720 कितना बना, 920, 920 और 80 कितना बना, 1000, 1000 और पैंसठ कितना बना, 1065। ऐसे स्टाइल से ऐड करेंगे। ऑप्शन बी कैसे ऐड किया ये देखो, मैंने आठ इसमें से इसको दिया तो 200 हो गया, ये 720, 200 720 920, 920 और 80 1000, 1000 और पैंसठ, 1065, ऐसे ऐड करना है। ऐसा नहीं कि मतलब ऐसे लिखने में लग गए, एक हज़ार एक सौ बानवे अस्सी सात सौ अट्ठाईस सिक्सटी फाइव ऐसे किया, आठ और पाँच तेरह और दो पता नहीं समझ, इस तरीके से, मतलब ऐसे नहीं करना, ठीक है। ऐड भी दिमाग में करें तब टाइम बचा पाओगे, ठीक है। तो ये थोड़ा सा मुश्किल सवाल था, ठीक है, बहुत से लोगों के लिए आसान होगा लेकिन मेजोरिटी ऑफ द क्राउड के लिए मुश्किल था। अगला सवाल देखने वाले हैं हम, बहुत ही बढ़िया, दसवां सवाल, ठीक है। आज दस पर ही रखते हैं शायद, देखो चलो कोशिश करेंगे और भी करें आगे, लेकिन चलो दसवां सवाल है ये 183, इसके बाद भी सेशन है ना, इसके बाद भी सेशन है यहाँ पर। 183 one by three into one fifty six divided by hundred, ये सवाल है, ठीक है, प्लस 18.75 into hundred and twelve divided by hundred, this, ये पूरे की वैल्यू क्या होगी, this is equal to what, ये पूछा गया है, ठीक है। तो ऑप्शन है मेरे पास 417, सेकंड ऑप्शन है 207, थर्ड ऑप्शन है 306, 307, 306, 307 एंड 813। बोलो चलो बताओ, बता जल्दी से। टफ हो गया ना, थोड़ा सा टफ हो गया सर, मेरा कैलकुलेशन थोड़ा वीक है, मैं उसको ठीक करूं तो करो ठीक। अब ठीक कैसे करूं, देखो उसकी कोई दवाई तो मार्केट में आती नहीं है कि भाई मैं बता देता कि ये मार्केट में दवाई आती है, इसको सुबह शाम खा लेना ठीक ठीक हो जाए। केवल एक ही रास्ता, practice practice practice. Normal day to day life calculation भी करो, बाजार में मतलब राशन लेने भी जा रहे हो तो वो जब कैलकुलेट करता है तो उसको दिमाग में कैलकुलेट करो, होटल जा रहे हो खाना खाने तो जो बिल आता है उसको दिमाग में टोटल बिना देखे कैलकुलेट करो, उसमें जो टैक्स लगता है अठारह परसेंट जी एस टी लगता है उसका अठारह परसेंट ब्रेन में निकालो और ऐड करो, फिर वेरीफाई करो कि जो मैंने निकाला दिमाग में जो ये है वो सही है कि नहीं। ऐसे करके ही लोगों की कैलकुलेशन फास्ट होती है, ठीक है, और लोग ऐसा करते हैं। आप केवल वो ट्रेडिशनल तरीके से बुकिश मेथड्स में कोई क्वेश्चन लगाते रहोगे तो वो simplification स्ट्रांग नहीं होने वाला। ये सवाल है, देखो अभी 83 वन बाई थ्री से मुझे क्या याद आता है, देखो ये, ये बात है कि मतलब ये चीज़ मैं नोटिस कर पाऊँ कि दिस डिवाइडेड बाई 100, जब डिवाइड बाई 100 का मतलब क्या होता है, परसेंटेज। डिवाइड बाई 100 का मतलब क्या होता है, परसेंटेज। तो इस क्वेश्चन को मैं ऐसे लिख सकता हूँ 183 one by three percent of 156 और इसको क्या 18.75 डिवाइड बाई 100 क्या बन गया परसेंटेज, 18.75 परसेंट ऑफ परसेंट ऑफ 112, ऐसे लिख दिया तो काम बनेगी कि नहीं, कहानी बनेगी आगे, देखते हैं जरा बनती है कि नहीं। ये क्या है, 100% प्लस 83 वन बाई थ्री परसेंट, और ये क्या है, अच्छा ये तो भाई 3 टाइम्स है किसका, 3 टाइम्स ऑफ 6.25%। ये होता है 100% मतलब 156, 83 वन बाई थ्री परसेंट मतलब फाइव बाई सिक्स, अभी बताया था पिछले सवाल में, five by six of one fifty six, छह से काटो, छह इंटू दो बारह, छह इंटू छह छब्बीस इंटू पांच करना ना, छब्बीस इंटू दस बटा दो, ten by two, two sixty by two, one thirty, one thirty. अच्छा three into six, six point two five percent तो पढ़ते आ रहे हो ना, वन बाई सिक्सटीन। अच्छा वन बाई सिक्सटीन ऑफ क्या, हंड्रेड एंड ट्वेल्व, सोलह सात एक सौ बारह, सात इंटू तीन इक्कीस, जोड़ दो ना तीनों को, इसको जोड़ना तो बहुत आसान है, छः प्लस एक सात, तीन और दो पाँच और दो पाँच और पाँच दस, कैरी एक तीन, तीन सौ सात मेरा हो गया आंसर ऑप्शन डी। क्लियर है? ओके, समझ में आ गया? मतलब जो पैटर्न आपको यहाँ डिवाइड बाई हंड्रेड आप मल्टीप्लाई करने में लगे थे, डिवाइड बाई हंड्रेड को परसेंटेज बनाते ना और परसेंटेज को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करते, आंसर आ जाता। यस और नो? चलिए आगे बढ़े, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ने, बढ़ने वाले हैं। अगला सवाल आपके सामने आने वाला है, ग्यारहवां सवाल है, इलेवेंथ क्वेश्चन क्या है देखो, 88.8%। ये थोड़ा टफ हो जाएगा, लेकिन इस टफ क्वेश्चन को सिंपलेस्ट अप्रोच से बताऊंगा, मतलब बिना पेन उठाए कैसे कर सकते हैं इस टाइप के क्वेश्चंस को। और ये अप्रोच बहुत काम आती है एग्जाम में, याद रखना। ये आपने सीख लिया ऐसी टेक्निक तो क्वेश्चन चुटकियों में हो जाएंगे। नेक्स्ट इसमें है 124.8, ये है, this is equal to what. Okay, option है, ऑप्शन ए इज 46.176, ठीक है, ऑप्शन बी इज 45.176, option C is 46.175, next is 142.46, 142.46, and next option is 34.246, 34.246। Option A B C D E. बताओ क्या आंसर होगा। एग्जामिनर जानबूझकर कई बार ऐसे क्वेश्चन देता है, वो चाहता ही नहीं है कि इस क्वेश्चन को आप नॉर्मल मेथड से करो, ठीक है। अगर आप में से बहुत सारे लोग कहेंगे सर ऑप्शन में ऐसा होता तो क्या होता, वैसा होता तो क्या होता, भाई ऐसा होता ही नहीं। एग्जामिनर ने वही सोचकर वो क्वेश्चन डिजाइन किया है कि आपके अंदर प्रेजेंस ऑफ माइंड है कि नहीं, वो टेस्ट करने के लिए। तो इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे बताओ।
भाई देखो सवाल ये है कि चलो 41 टू बाई थ्री परसेंट को अगर मैं चाहूँ तो ऐसे लिख सकता हूँ टू बाई थ्री कहीं देखा है, कहाँ देखा है, सिक्सटीन टू बाई थ्री में। अगर sixteen two by three percent यहाँ से अलग निकाला तो पच्चीस परसेंट अलग से आया, पच्चीस plus sixteen two by three इतना होता है, ये क्या होता है वन बाई फोर, ये क्या होता है वन बाई सिक्स, दोनों को जोड़ते हैं तो आता है five by twelve. Five by twelve में इसका निकाल सकता हूँ, फाइव बाई ट्वेल्व निकालने के बाद उसको एट्टी एट पॉइंट एट से मल्टीप्लाई करूँगा, डिवाइड बाई हंड्रेड करूँगा, आंसर क्लियर कट। लेकिन, लेकिन क्या इतना फीजिबल है मतलब एग्जाम में? उससे पहले मेरी अप्रोच क्या रहेगी कि भाई किस कोई भी नंबर अगर इस फॉर्म में हो, ए ए ए की फॉर्म में, मतलब तीनों डिजिट सेम हो, ऑब्वियसली वो नंबर थ्री का मल्टीपल होगा। Why? Because the sum of digits will be three A. Three A मतलब थ्री का मल्टीपल है, समझ रहे हो? थ्री, थ्री का डिविजिबिलिटी रूल क्या कहता है कि sum of digits multi must be a multiple of three. That means ये जो नंबर होगा जिसमें तीनों डिजिट एक जैसी हैं वो थ्री का मल्टीपल होगा। अब यहाँ पर जरा देखो, ये सब मुझे कुछ भी नहीं करना, मुझे ये देखना है कि ये जो नंबर है ना, ये जो नंबर है, ये जो नंबर है वो थ्री का मल्टीपल है, ये जो नंबर है वो थ्री का मल्टीपल है, ठीक है। तो आपने सोचा कि भाई ये तीन का मल्टीपल है, लेकिन उसे चेक करने से पहले आपने ये भी देखा कि ये फाइव बाई ट्वेल्व होता है, ये आपको पता होना चाहिए। लेकिन हो सकता है कि ये तीन के मल्टीपल से ये कट जाए और यहाँ तीन का मल्टीपल आए ही ना, मतलब जो मेरा फाइनल आंसर है वो तीन का मल्टीपल हो ही ना। लेकिन उससे पहले मुझे ये भी देखना है कि ये नंबर बारह का मल्टीपल है, मतलब बारह से ये कट जाएगा, तो मतलब नीचे तो तीन का मल्टीपल कोई बचेगा नहीं, क्योंकि बारह को ये खा जाएगा, बारह इसको काट देगा, तो नीचे कोई तीन का मल्टीपल बचा नहीं, अल्टीमेटली ये एक तीन का मल्टीपल बचा। मतलब जो मेरा फाइनल आंसर होना चाहिए वो हंड्रेड परसेंट तीन का मल्टीपल होना चाहिए, मानते हो कि नहीं इस बात को? और तीन का मल्टीपल चेक करना है तो ऑप्शन का सम ऑफ डिजिट्स चेक कर लो ना, सिंपल, सात और छः तेरह और एक चौदह और दस चौबीस, ये तो तीन का मल्टीपल है। ये पाँच और चार नौ और ये कितना वो छः और सात तेरह और एक चौदह, चौदह और नौ तेईस, ये तो नहीं है। ये देखा छः और चार दस और तेरह तेईस नहीं है। ये देखा चार और दो छः और छः और ये चार और एक पाँच, छः छः कट गया, तीन तीन के मल्टीपल है, चार एक पाँच नहीं है। ये देखा तीन छः, ये तीन और छः हटा दो, तीन के मल्टीपल, चार और दो छः, ये भी तीन का मल्टीपल है, चार बचा, ये नहीं है। मतलब केवल एक ही ऑप्शन है जो तीन का मल्टीपल है। मैं clearly by option elimination I can solve this question, yes और नो कर सकते हैं कि नहीं बाय ऑप्शन एलिमिनेशन? तो मतलब हमेशा देख लो कि जहां नंबर तीन डिजिट एक जैसी हो तो सबसे पहले हमें क्या लगाना है, थ्री का डिविजिबिलिटी रूल। अगर उससे नहीं होता है तो फिर तो नॉर्मल से करेंगे, ठीक है, लेकिन सबसे पहले उससे ट्राई करना है, ठीक है। एक आखिरी सवाल देख लें आज का, चलो देख लेते हैं। One ninety one two by three percent of, ये लास्ट क्वेश्चन है आज का, बारहवां क्वेश्चन, ठीक है। One ninety one two by three percent of two one six plus two zero eight one by three percent of two zero eight one by three percent of two seven six, two seven six, बताओ क्या होगा, ठीक है। Options are eight eight nine, nine eight nine, next option is nine eight four eight nine nine, nine eight four eight nine nine and none of this.
A B C D and E. चलो बताओ जल्दी। 889, कुछ लोग कह रहे हैं 989। टफ है ना सवाल भाई, इनकी फ्रैक्शन वैल्यू तो नहीं पता होती है, तो ऐसे कर सकते हैं 200% प्लस eight one by three percent, इसको क्या लिखूंगा, 200% plus eight one by three percent. चलो ये तो ठीक है, ये वन बाई ट्वेल्व होता है, eight point three three percent one by twelve होता है, पर ये तो नहीं पता ना, ये नहीं आता। लेकिन इसको मैं ऐसे सोचूं तो दिस इज 200% माइनस eight one by three percent. ऐसा मैंने क्यों सोचा, क्योंकि एक सौ इक्यानवे, इक्यानवे में 8 जोड़ेंगे तो 199 आएगा और टू बाई थ्री में वन बाई थ्री जोड़ेंगे तो 1 आ जाएगा, तो 199 प्लस 1 200 बन जाएगा। मतलब ये 200 से कितना कम है, एट वन बाई थ्री कम है। तो बस मैंने ऐसे इमेजिन किया और मैंने सोचा कि जब मैं इनको ओपन करूंगा तो 200% इसका प्लस 200% इनका, मतलब इन दोनों के सम का 200%। तो अल्टीमेटली क्वेश्चन क्या बना, 200% ऑफ इन दोनों का सम। इन दोनों का सम कितना है, 6 और 6 12, कैरी 1, 7 और 1 8 और 1 9 4, 492, ठीक है। और plus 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 eight one by three percent इस बड़े नंबर का और minus eight one by three percent छोटे नंबर का, तो प्लस इधर है माइनस इधर है, मतलब डिफरेंस आएगा। तो डिफरेंस कितना आएगा, eight one by three percent. Positive आएगा, क्यों, क्योंकि बड़ा वाला ये है और छोटा वाला नेगेटिव है, बड़ा वाला पॉजिटिव है छोटे वाला नेगेटिव है, तो पॉजिटिव आएगा। Eight one by three percent of इन दोनों का डिफरेंस कितना है, छिहत्तर और सोलह का डिफरेंस साठ, सिक्सटी इज द डिफरेंस ना। 200% इसका डबल करेंगे ना, 49 का डबल 98 एंड 2 का डबल 4 प्लस eight one by three percent कितना होता है, one by twelve, one by twelve of this number कितना होगा, 60 का वन बाई ट्वेल्व कितना होगा, पाँच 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 जोड़ दो, नाइन एट्टी नाइन आंसर आ जाएगा। यस और नो, टेक्निक समझ में आई? उम्मीद करता हूँ कि 12 के 12 क्वेश्चन कराए हैं और मैं आपको कुछ ना कुछ सिखा पाया हूँ नई टेक्निक्स, ठीक है। 12 क्वेश्चंस में अलग अलग टेक्निक्स, ठीक है। तो अगर आप लोग शुरू से ऐसी टेक्निक शुरू से एंड तक हर टॉपिक में पढ़ना चाहते हैं तो आप मेरे साथ आ सकते हैं। बहुत एग्जॉस्टिव बैच जो लक्ष्य बैच है आ रहा है, सर दिखा दीजिए एक बार, बैनर हो आपके पास तो, ठीक है, ठीक है। आप store dot Adda two four seven dot com पर जाइए, you can join this batch, ठीक है। This is for the information. देखो गाड़ी निकल ना जाए, अभी हमारे पास 2 महीने का समय है, रिग्रेस तरीके से हम उसमें पढ़ सकते हैं चीज़ों को, लेकिन बाद में आपको रियलाइज़ होगा, एक महीने बाद प्लान करोगे कि अब सर एक महीने बचा है, अब लक्ष्य बैच ले लूँ क्या, आता है मेरे पास मेरे लोगों का जब एग्जाम आने वाला होता है, सर ये मैं इस बैच में एडमिशन ले लूँ क्या, भाई शुरुआत से लेते तो फ़ायदा होता ना, रेगुलर लाइव क्लास में पढ़ते, अब रिकॉर्डेड देखना पड़ेगा, ठीक है। बेटर क्या है कि शुरुआत से ही एडमिशन लो, ठीक है, अगर लेना है तो, ठीक है। तो इसलिए मैं शुरुआत नहीं बताता हूँ, उसके बाद बताता भी नहीं हूँ, ठीक है। स्टोर पर जाइए, ऑनलाइन लाइव क्लासेस में क्लिक करिए, ठीक है, और यहाँ पर आपको दिख जाएगा लक्ष्य 2.0, इस पर क्लिक करो, बहुत आसान प्रोसेस है, ठीक है। चलिए वापस आ जाते हैं स्क्रीन पर।
और डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक भी मिल जाएगा, तो आप इससे भी ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। उम्मीद है ये सेशन आपके लिए फ्रूटफुल रहा होगा। ऐसे ही सेशन इसी समय पर मैं आपके लिए लेकर आता रहूँगा, क्योंकि मेरे पास दोपहर में समय मिलता नहीं है। आप कहते हो कि सर लाइव नहीं लेते, लेकिन एक्चुअल रीज़न है इसके समय नहीं मिल पाता। अभी मैंने शाम का ये स्लॉट निकाला है, ठीक है। घर पर बीवी से बहस करके थोड़ा सा आना पड़ता है कि भाई अब जा रहा हूँ, एक घंटे में वापस आता हूँ, सामान भी लेकर जाना है घर पर जाते समय, ठीक है। तो मिलेंगे कुछ इसी तरीके से चलते चलते। उम्मीद है आपको सेशन पसंद आया होगा, ठीक है। मिलते हैं अगली क्लास में। Good night, thank you so much.